जैस्री कृष्णा रादे रादे आप सभी का मेरे लड्डू गोपाला चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों भगवान तो भाव के भुके होते हैं उन्हें हम भारी दिखावे से प्रसने नहीं कर सकते इसके लिए सच्ची स्रद्धा होनी चाहिए भगवान निश्चल प्रेम भाव पर रीद जाते हैं आईए सुनते हैं लड्डू गोपाल के एक ऐसे ही भक्त की कहानी एक बार की बात है एक औरस स्री कृष्ण की परम भक्त थी उनके पास लड्डू गोपाल का स्री विग्रह था जिसकी वह हर रोज सेवा करती थी एक बार तीर्थी आत्रा के लिए उसे एक मास के लिए घर से दूर जाना था उसने अपनी बहु से जिसकी अभी नई-नई शादी हुई थी कहा कि मेरे तीर्थी आत्रा पर जाने के बाद तुम लड्डू गोपाल जी की सेवा करना बहु कहने लगी की ठीक है माजी आप मुझे विधी बता दे मैं पूरी स्रद्धा से उनकी सेवा करूँगी उसकी सासु मा कहने लगी की बहु सुबह सबसे पहले ठाकुर जी को स्नान कराना उसके पश्चात उनको सुंदर वस्त्र आभुशन बासुरी मुकुट पहनाना इत्र लगाना और उसके पश्चात ठाकुर जी को दरपंड दिखाना दरपंड में जब ठाकुर जी मुस्कु ठाकूर जी को स्नान कराया। उसके पश्चात, सुंदर वस्र, आभूशन, मुकुट पहनाया। बासुरी अर्पित की और इत्र लगा कर ठाकूर जी को दरपन दिखाया। उसे याद आया कि मा जी ने कहा था कि जब ठाकूर जी का विग्रह मुस्कुराता हुआ दिखे तो उ उने भोग लगा देना। लेकिन उसे लगा कि ठाकूर जी का विग्रह मुस्कुरा नहीं रहा। वह सोचने लगी कि सायर ठाकूर जी को मेरा किया स्रिंगार पसंद नहीं आया। इसलिए वह मुस्कुरा नहीं रहे। उसने ठाकूर जी को फिर से स्नान कराया और स्रिंगार की सारी प्रकौिया दोहराई लेकिन उसे हर बार यही लगता ठाकुर जी मुस्कुरा नहीं रहे जरूर मेरे स्रिंगार में कोई कमी रह गई है सर्दियों के दिन थे लेकिन बहु बार-बार ठाकूर जी को स्नान कराती और श्रिंगार को बदलती रहती आखिर में कई बार ये प्रक्रिया करने के पस्चात उसे लगा कि ठाकूर जी मुस्कूरा रहे हैं एक महिने तक लगातार वह ठाकूर जी की सेवा करती रही एक महिने के पस्चात जब उसकी सास वापिस आई तो कहने लगी की बहु अपसे लड़ू गोपाल जी की सेवा मैं कर दिया करूंगी बहु कहने लगी की ठीक है माजी जैसा आपको उजित लगे अगले दिन सुबह सासु माने ठाकूर जी को स्नान कराया और सिंगार किया दरपन दिखा कर भोग लगा दिया रात को ठाकूर जी उनके सपने में आये और कहने लगे की तुम मेरे स्नान और सिंगार की सेवा अपनी बासुरी पहनाए लेकिन जब भी वह मुझे दरपन दिखाती तो उसे लगता कि मैं मुस्कुरा नहीं रहा इसलिए बार-बार मुझे स्नान कराया वस्रावूशन बदले उसके इस भोले भाव के कारण मुझे सच में मुस्कुराना पड़ा इसलिए उसकी सेवा में सच्ची भक्ति का रस मिलता है सपने के पस्चात उसकी नींद खुल गई अगले दिन सुबह उठते ही सासुमा ने सपने को परखने के लिए बहु से पूछा की मेरे जाने के पस्चात तुमने ठाकुर जी की सेवा कैसे की थी बहु ने सारी बास सासुमा को बता दी सास बहु से कहन लगी कि तुम धन्य हो तुम्हारे कारण मुझे स्वपन में ठाकूर जी के दर्शन हुए और बहु से कहने लगी की ठाकूर जी चाहते हैं की उनका स्नान और स्रिंगार तुम करवाया करो यह कहते हो एशास ने अpsy VO9 बहु को सुना दिया इसलिए तो कहते हैं कि भगवान की सेवा सच्चे भाव से करनी चाहिए क्योंकि वह सच्चे भाव पर रीषते हैं बारी दिखाव पर नहीं बोलो लड़ु गोपाल की जै तो दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइ प्रादे!